एक बार फिर स्वागत है आपका School Raj Theory में। पिछले वीडियो में हमने ऑफलाइन सत्र के कार्य विज्ञान के उदाहरण के साथ देखे थे। तभी कुछ शिक्षक साथियों ने डिमांड की कि उन्हें सामाजिक विज्ञान के उदाहरण के साथ उन्हें समझाए। तो मैं आपके लिए सामाजिक विज्ञान के उदाहरण के साथ ऑफलाइन सत्र के कार्य कैसे करें खंड 1.1.6 लेकर आया हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि इसमें लिखा गया है, पाठ्य पुस्तक से जुड़ाव व अन्य शिक्षण संसाधन जो अपने विषय में कक्षा छः की पाठ्य पुस्तक को देखें और कोई एक पाठ चुनें, फिर कोई दो बिंदु बताएं जहां इस पाठ को पढ़ाते समय आप बच्चों से सहयोग लें या उनको खुद से करने का मौका दें। तो आपको इसके लिए आपको एक रजिस्टर बनाना पड़ेगा, उसमें इसी प्रकार के तीन कॉलम बनाने पड़ेंगे जिसमें पाठ संख्या का नाम, पृष्ठ क्रमांक और बच्चों से सहयोग कैसे लेंगे या खुद से कैसे देंगे वह आप उसमें लिखेंगे। उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूँ मैंने कैसे लिखा है। कक्षा छः पाठ संख्या एक, सौर मंडल में पृथ्वी। प्रश्न क्रमांक लिख देंगे और बच्चों से सहयोग लेंगे या खुद से कैसे करने के लिए देंगे वह लिखेंगे। बालकों को आकाश का अवलोकन करने को कहेंगे और दिखाई देने वाले आकाशीय पिंड या अन्य वस्तुओं की सूची व चित्र बनवाएंगे। उसके बाद दूसरा वैचारिक विस्तार, इसमें इस सत्र में दी गई बातें किस हद तक हमारी कक्षाओं में संभव है, इस प्रश्न पर समूह आपके जो शिक्षकों का ग्रुप बनाया गया है उसमें आप व्हाट्सएप पर चर्चा करेंगे कि ये कैसे हम उसको ला सकते हैं अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में। तीसरा जो खुद करने की बारी है उसके कॉलम कैसे बनाएंगे वह मैं आपको दिखा देता हूँ। इस मॉड्यूल का असाइनमेंट हर सत्र में थोड़ा थोड़ा किया जाएगा और पूरे मॉड्यूल के असाइनमेंट के लिए कृपया अपने विषय में छः से आठ की पुस्तकों से कोई एक पाठ चुन ले और ये ज़रूर ध्यान रखें कि आगे के सत्रों में के अंत में आने वाले असाइनमेंट इसी पाठ से होंगे, तो आप पाठ ध्यान से चुनेंगे। इस पाठ को पढ़ना शुरू करें। करने से पहले आप बच्चों से किन विषयों पर चर्चा कर सकते हैं और क्या प्रारंभिक कार्य दे सकते हैं, उन्हें आने आगे वाले आगे आने वाली जानकारी समझ के लिए कैसे तैयार करें, उसके लिए आपको चार कॉलम बनाने हैं: विषय, कक्षा, पाठ क्रमांक और प्रारंभिक चर्चा के विषय या कार्य जो बच्चों को दिए जा सकते हैं, ये हम लिखेंगे। उदाहरण के लिए मैंने जो लिखा है बताता हूँ। विषय हो जाएगा सामाजिक भूगोल, कक्षा छः, पाठ क्रमांक एक, सौर मंडल में पृथ्वी। पहला, दिन में आकाश में क्या-क्या दिखाई देता है सूची बनाओ। रात को दिखाई देने वाले पिंडों की सूची बनाओ और दिन के उजाले या प्रकाश किसके कारण होता है, वह रात को सूर्य कहाँ चला जाता है, वह चंद्रमा अलग-अलग आकार का क्यों दिखाई देता है।
चौथा हो जाएगा मेरी स्वयं की संदर्शिका। जैसा कि पहले कहा गया था, स्वयं की संदर्शिका में हम हर बार हम आपको कुछ प्रश्न देंगे जिनका उत्तर आप अपनी समझ और अपने परिवेश के अनुसार देंगे। हर सत्र के अंत में ऐसा करते रहने से धीरे धीरे आपकी ऐसी संदर्शिका बना लेंगे जो आपके अपने लिए होगी और स्कूल शुरू होते ही आप इसे उपयोग में ला सकेंगे। चाहे यहाँ तो आप उत्तर बड़े संक्षिप्त में लिख सकते हैं, लेकिन नोटबुक में आप विस्तार से लिखना चाहेंगे उतने में लिखिए, ठीक है। जैसे कि कक्षा में पढ़ने के पढ़ाने के तरीके चुनते समय बच्चों के स्तर या ज़रूरतों के बारे में सबसे महत्वपूर्ण तीन बिंदु कौन-कौन से होंगे वे हम लिखेंगे। उदाहरण के लिए, बालक सूर्य, चंद्रमा, तारे तथा पृथ्वी से परिचित हैं, इनके बारे में उनके स्वानुसार चर्चा करेंगे। पृथ्वी की तरह दूसरे तारों जैसे सूर्य आदि आकार में बहुत बड़े होते हैं पर चर्चा करके इनको जानने के बारे में कौतूहल पैदा करेंगे व बालकों की जिज्ञासा के अनुसार आवश्यक गतिविधि करेंगे। और दूसरे में कक्षा में पढ़ाते समय बच्चों की भूमिका के बारे में जो मैं ध्यान रखूंगा या रखूंगी उसमें सबसे महत्वपूर्ण दो बातें कौन-कौन सी होंगी। जैसे कक्षा में की जा रही गतिविधि में बालक स्वयं भाग लेने के लिए इच्छुक व उत्सुक रहें, वह चांद, तारे व सूर्य के बारे में उसमें मन में आ रहे प्रश्नों को पूछ सके और अपनी राय समूह में प्रकट कर सके। आशा करता हूँ आपको इससे हेल्प मिलेगी। आगे भी इसी प्रकार महत्वपूर्ण वीडियो जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।